चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर को लग रहा है। सूतक काल का समय जान लीजिए कहां पर दिखेगा। भारत में दिखने वाला है तो Sutak Time कब से शुरू हो जाएगा, गर्भवती महिलाओं को क्या करना है क्या नहीं करना है, एक आम आदमी को क्या करना चाहिए, सावधानी बरतनी होगी। जी हां दोस्तों, चंद्र ग्रहण लगेगा 28 अक्टूबर से, लेकिन आपको सावधान पूरे तरीके से रहना है। क्या गलती नहीं करनी है इसको जानेंगे। इसके बाद चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद क्या करना चाहिए ये भी जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, चंद्र ग्रहण सिर्फ और सिर्फ वैज्ञानिक दृष्टि से ही नहीं बल्कि धार्मिक दृष्टि से भी बेहद महत्वपूर्ण घटना है। साल का अंतिम चंद्र ग्रहण शरद पूर्णिमा के दिन लगने जा रहा है। शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण रहता है। ऐसे में इस दिन ग्रहण लगना बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। इस साल का अंतिम चंद्र ग्रहण मेष राशि में लगने जा रहा है और ग्रहण का असर सभी राशियों पर देखने को मिलेगा। तो आइए जानते हैं इसके बारे में सभी जानकारी। 28 अक्टूबर शनिवार के दिन लगने जा रहा है साल का अंतिम चंद्र ग्रहण। यह ग्रहण देश के कई हिस्सों के साथ भारत में भी दिखाई देगा, इसलिए इसका सूतक काल भारत में मान्य होगा और गर्भवती महिलाओं को सावधान रहने की जरूरत है। चंद्रग्रहण सूतक ग्रहण के 9 घंटे पहले से शुरू हो जाता है और चंद्र ग्रहण का सूतक काल कब से शुरू होगा इसे जान लीजिए। 28 अक्टूबर की रात में एक बज के पांच मिनट से दो बजकर चौबीस मिनट तक ये रहेगा, यानी ग्रहण कुल एक घंटे 18 मिनट तक रहने वाला है। इस दौरान पूरे भारत में चंद्रमा उदय हो जाएगा। 28 अक्टूबर को शाम में चार बज के छह मिनट पर चंद्रोदय होगा, लेकिन रात को एक बजे चंद्र ग्रहण लगेगा और उसके 9 घंटे पहले तक सूतक मान्य होगा। यानी कुल मिला के देखा जाए तो भारत के समय अनुसार चंद्र ग्रहण का सूतक 28 अक्टूबर को शाम चार बज के पांच मिनट से शुरू होने वाला है। इस वजह से हमें सावधान रहना होगा। देश और दुनिया में कहां कहां पर चंद्र ग्रहण दिखेगा आप यहां पे देख सकते हैं, चाहे वो भारत हो, ऑस्ट्रेलिया हो या संपूर्ण एशिया हो, पाकिस्तान, चाइना, श्रीलंका, इन सभी जगहों पर दिखेगा। इसके साथ ही ब्राजील और कनाडा, उत्तरी अमेरिका में भी दिखाई पड़ेगा। सूतक काल में आप ये गलती मत करिएगा, जैसे चंद्र ग्रहण का सूतक काल शाम चार बज के पांच मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसके बाद आपको स्नान, दान, पुण्य कार्य, हवन और भगवान की मूर्ति का स्पर्श नहीं करना है, यानी कोई भी शुभ काम नहीं होगा, भगवान की पूजा भी नहीं होगी। आप चाहे तो इस समय पर अपने गुरु मंत्र, राहु चंद्रमा के मंत्रों का जप कर सकते हैं। गर्भवती महिलाओं को किसी भी नुकीली चीज का, कैंची का इस्तेमाल नहीं करना है, कोई भी चीजें काटनी नहीं है, जैसे फल सब्जी वगैरह काट के खाना भी इस दौरान नहीं चाहिए। यहाँ पे सूतक काल में सोना भी नहीं होता है गर्भवती महिलाओं को। सूतक काल में गर्भवती स्त्री, बच्चे, वृद्ध जन भोजन हालांकि कर सकते हैं, लेकिन ज्यादातर गर्भवती स्त्री को भोजन करने से भी मना किया जाता है। वो अपना रामायण का पाठ वगैरह उस समय कर सकती हैं, ऐसा करने से उन्हें दोष नहीं लगेगा। ध्यान रखें कि सूतक काल आरंभ होने से पहले खाने पीने की चीजों में तुलसी के पत्ते डाल दीजिए। एक अपडेट था, एक जानकारी थी, चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर को लगेगा, 29 अक्टूबर तक रहेगा। 9 घंटे पहले सूतक लग रहा है, शाम 4 बजे से सूतक शुरू हो जाएगा। मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।